पाँच अगस्त के Gurukulprep Daily Podcast में आपका स्वागत है। अपडेट एक, समझौता। भू ने नैतिक नेतृत्व पर छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए Competitiveness Mindset Institute के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय भोग ने नैतिक नेतृत्व पर छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए Competitiveness Mindset Institute भारत के साथ एक समझौता ज्ञापन MoU पर हस्ताक्षर किए। भू का दावा है कि Finding Leader in You Scholar FLY Scholar कार्यक्रम एक पहल है जिसने विश्वविद्यालय के सैकड़ों छात्रों को काफी लाभान्वित किया है। समझौते के हिस्से के रूप में संस्थान छात्रों को कक्षा और कार्यस्थल में प्रभावशीलता और प्रदर्शन में सुधार करने के लिए बिग फाइव प्रतिस्पर्धात्मकता गैर संज्ञानात्मक कौशल सिखाएगा और उनका विकास करेगा। अपडेट दो, नियुक्ति। Dr Grinson George ICAR-CMFRI के निदेशक नियुक्त। केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान सीएमएफआरआई में समुद्री जैव विविधता और पर्यावरण प्रबंधन प्रभाग के पूर्व प्रमुख Grinson George ने सीएमएफआरआई के निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने ढाका में दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन में वरिष्ठ कार्यक्रम विशेषज्ञ के पद पर भी कार्य किया है। दो दशकों से अधिक के अनुभव के साथ एक मत्स्य पालन शोधकर्ता Dr George मत्स्य संसाधन प्रबंधन, समुद्री जैव विविधता, पर्यावरण प्रबंधन, मत्स्य पालन, समुद्र विज्ञान, रिमोट सेंसिंग और जलवायु परिवर्तन जैसे क्षेत्रों में विशेषज्ञता रखते हैं। अपडेट तीन, banking. Utkarsh Small Finance Bank का शुद्ध लाभ पहली तिमाही में अट्ठाईस प्रतिशत बढ़कर एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए हुआ। Utkarsh Small Finance Bank का शुद्ध लाभ तीस जून को समाप्त पहली तिमाही में अट्ठाईस प्रतिशत बढ़कर एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए हो गया। इससे पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही में बैंक ने एक सौ सात करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया था। शेयर बाजारों को भेजी सूचना में बैंक ने कहा कि तिमाही के दौरान उसकी कुल आय बढ़कर एक हजार इकहत्तर करोड़ रुपए पर पहुंच गई, जो इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में आठ सौ बारह करोड़ रुपए थी। तिमाही के दौरान बैंक की ब्याज आय बढ़कर नौ सौ छियासठ करोड़ रुपए पर पहुंच गई, जो इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में सात सौ बीस करोड़ रुपए थी। संपत्ति की गुणवत्ता के संबंध में बैंक की सकल गैर निष्पादित परिसंपत्तियां एनपीए जून दो हज़ार चौबीस के अंत तक घटकर सकल ऋण का दो दशमलव सात आठ प्रतिशत रह गईं, जो एक साल पहले तीन दशमलव एक तीन प्रतिशत थीं।
अपडेट चार, अंतर्राष्ट्रीय। तुर्की ने Censorship विवाद के बीच Instagram को ब्लॉक किया। तुर्की ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Instagram तक पहुंच को अवरुद्ध कर दिया है। इन्फोटेक नियामक ने प्रतिबंध के लिए कारण या अवधि बताए बिना कहा, जिसने प्लेटफॉर्म के मोबाइल ऐप को भी दुर्गम बना दिया है। यह कदम तुर्की के संचार अधिकारी फहरेत्तिन अल्तुन की टिप्पणियों के बाद उठाया गया है, जिसमें उन्होंने फिलिस्तीनी आतंकवादी समूह Hamas के एक प्रमुख अधिकारी इस्माइल हानियेह की हत्या पर शोक पोस्ट को अवरुद्ध करने के इसके फैसले की आलोचना की थी। तुर्की के राष्ट्रपति कार्यालय के संचार निदेशक अल्तुन ने एक्स पर कहा, यह Censorship है, शुद्ध और सरल। Instagram ने अपनी कार्रवाई के लिए किसी भी नीति उल्लंघन का हवाला नहीं दिया था। अपडेट पाँच, राष्ट्रीय। NIT-C ने डेटा प्रबंधन के लिए Nivahika Web Portal लॉन्च किया। National Institute of Technology Calicut NIT-C ने एक अत्याधुनिक Web Portal Nivahika लॉन्च किया है, जिससे संस्थान के डेटा को संभालने और रिपोर्ट करने के तरीके में क्रांति आने की उम्मीद है। NIT-C के निदेशक प्रसाद कृष्णा ने पोर्टल का उद्घाटन करते हुए कहा, Nivahika के साथ अब हमारे पास एक विश्वसनीय उपकरण है जो सटीकता और स्थिरता सुनिश्चित करता है, केंद्र की प्रस्तुतियों से लेकर राष्ट्रीय रैंकिंग तक हर चीज में सहायता करता है। उन्होंने कहा कि Nivahika न केवल NIT-C के लिए एक मील का पत्थर है, बल्कि पूरी तरह से चालू होने के बाद अन्य निट के लिए भी एक बेंचमार्क स्थापित कर सकती है। अपडेट छह, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। Indian Institute of Astrophysics के शोधकर्ताओं ने vampire star खोजा जो अपने साथी तारे से ऊर्जा प्राप्त करता है। Indian Institute of Astrophysics IIA के खगोलविदों की एक टीम ने यह खोज की है कि एक पिशाच तारा vampire star कर्क तारामंडल में स्थित तारा समूह एम सड़सठ में अपने साथी से सामग्री चूसकर अपनी युवावस्था को फिर से जीवंत कर रहा है। पिशाच तारे, जिन्हें ब्लू स्ट्रैगलर स्टार BSS के रूप में जाना जाता है, तारकीय विकास को चुनौती देते हैं और युवा सितारों की कई विशेषताएं दिखाते हैं। वैज्ञानिकों ने एम सड़सठ में पिशाच तारे की सतह की संरचना का अध्ययन किया, जिसे वॉक्स 9005 कहा जाता है। स्पेक्ट्रोस्कोपी का उपयोग करके, एक ऐसी तकनीक जहां तारे का प्रकाश इंद्रधनुष की तरह उसके रंगों में बिखर जाता है। अपडेट सात, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। भारत ने ISS के लिए एक्सियोम चार मिशन के लिए चालक दल का चयन किया। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए आगामी एक्सियोम चार मिशन के लिए दो अंतरिक्ष यात्री नामित दल को शॉर्टलिस्ट किया है।
भारतीय अंतरिक्ष यात्री Group Captains Shubhanshu Shukla और ग्रुप कैप्टन Prasanth Balakrishnan नायर को आगामी एक्सियोम चार मिशन के लिए प्रशिक्षण के लिए अमेरिका जाने के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। एक राष्ट्रीय मिशन असाइनमेंट बोर्ड ने इस मिशन के लिए प्राइम और बैकअप मिशन पायलट के रूप में दो गगनयात्रियों, अंतरिक्ष यात्रियों की सिफारिश की है। ग्रुप कैप्टन शुक्ला मिशन के प्रमुख पायलट होंगे और ग्रुप कैप्टन नायर बैकअप होंगे। अपडेट आठ, राज्य। असम ने काजीरंगा में पांच सितारा होटल बनाने के लिए टाटा समूह के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। असम सरकार ने काजीरंगा क्षेत्र में हाथीकुली चाय बागान में 120 करोड़ रुपए के पांच सितारा होटल के निर्माण के लिए टाटा समूह के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने कहा कि इस साल की शुरुआत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विश्व धरोहर स्थल पर रात भर रुकने के बाद काजीरंगा में पर्यटकों की संख्या में रिकॉर्ड वृद्धि हुई है। शर्मा ने कहा कि काजीरंगा में एक पांच सितारा संपत्ति की स्थापना के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए थे, जो आगंतुकों को विश्व स्तरीय अनुभव प्रदान करेगा और उन्हें असम में अधिक समय बिताने के लिए प्रोत्साहित करेगा। अपडेट नौ, राष्ट्रीय। वित्त मंत्रालय ने बीमा कंपनियों से केरल आपदा पीड़ितों को बीमा दावों की प्रक्रिया में तेजी लाने और भुगतान के लिए सहायता देने का आग्रह किया। वित्त मंत्रालय ने तीन अगस्त को सभी सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों से केरल आपदा पीड़ितों को हर संभव सहायता देने का आग्रह किया ताकि उनके बीमा दावों को तेजी से संसाधित और भुगतान किया जा सके। वित्त मंत्रालय ने कहा कि साधारण बीमा परिषद बीमा कंपनियों के साथ समन्वय करेगी ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि दावों का निपटान और भुगतान तेजी से किया जा सके और सभी बीमा कंपनियों के लिए दैनिक दावे की स्थिति की रिपोर्ट करने के लिए एक पोर्टल की मेजबानी की जाएगी। इसमें कहा गया है, केंद्र सरकार और वित्त मंत्रालय इस आपदा के पीड़ितों की सहायता करने और यह सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है कि उन्हें बिना देरी और परेशानी के आवश्यक सहायता प्राप्त हो। अपडेट दस, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। भारत करेगा ग्लोबल साउथ समिट के तीसरे संस्करण की मेजबानी। भारत 17 अगस्त को voice of the global south summit के तीसरे संस्करण की मेजबानी कर सकता है, जिसमें जलवायु परिवर्तन के अलावा संघर्षों के प्रभाव और विकास संबंधी मामलों समेत कई बड़ी चुनौतियों से निपटने पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा।
शिखर सम्मेलन, जो आभासी मोड में होगा, की अध्यक्षता मंत्री स्तर पर बैठकों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की जाएगी। भारत इस शिखर सम्मेलन की मेजबानी करके ग्लोबल साउथ के देशों को एक साझा मंच पर अपने दृष्टिकोण, चुनौतियों और प्राथमिकताओं को साझा करने के लिए एक मंच प्रदान करने की योजना बना रहा है।